आज हम लोग देखने वाले हैं इसी का Question no. 7। तो चलिए देखते हैं। बोल रहा है एक किसान को अपना बैल रुपए 2500 में बेचने पर 25% का लाभ होता है। दोस्तों यहाँ पे एक किसान है जो क्या करता है, अपने बैल को बेचता है कितने में, 2500 में, तो उसको क्या हो जाता है, 25% का लाभ होता है। तो बोल रहा है बैल का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। ठीक है, चलिए देखते हैं। यहाँ पे क्या बोल रहा है, बैल का विक्रय मूल्य, यहाँ लिख देंगे क्या, विक्रय मूल्य कितना है, 2500 रुपये। ठीक है, यहाँ पे दे रखा है कितना, लाभ प्रतिशत आपका दे रखा है कितना, 25%, वही ना है 25%। ठीक है, तो बोल रहा है कि क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए, क्रय मूल्य क्या कीजिए, ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे देखिए क्रय मूल्य कितना होता है आपका, 100%, बट हुआ है कितना, लाभ हुआ है 25%, मतलब इसको बेचे कितने में क्या होगा, 125% में। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे 125% बराबर कितना होगा, 2500 रुपए होगा ना। तो यहां से हम 1% का वैल्यू निकाल लेंगे। तो क्या करेंगे, ये 2500 को कितना से भागा देंगे, 125 से। ठीक है, तो इसको भागा दीजिए, 125 दो नौ दो सौ पचास और ये एक जीरो, यानी 1% का वैल्यू कितना है, 20। तो क्रय मूल्य आपका कितना था, क्रय मूल्य कितना था आपका 100%। तो यहाँ इसको हम कर सकते हैं 100 गुना 20। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा, दो एक कम दो और यहाँ पे तीन जीरो, यानी बैल का क्रय मूल्य कितना था, 2000 रुपये। ठीक है, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूले। Thank you.